आज के इस video में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का Net Banking Active कैसे किया जाता है। उसके लिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंटरनेट बैंकिंग Active करने के लिए सबसे पहले गूगल क्रोम में टाइप करेंगे यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया और सर्च करेंगे। यहाँ जो फर्स्ट लिंक आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पंजाब नेशनल बैंक का पॉपअप आ रहा है, उसको क्लोज करेंगे। उसके बाद इंटरनेट बैंकिंग पर क्लिक करेंगे। उसके बाद welcome to internet banking page पर राइट साइड में यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया पर क्लिक करेंगे। आप पहली बार रजिस्टर कर रहे हैं तो उसके लिए फर्स्ट टाइम यूज़र रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ रजिस्टर करने के लिए दो ऑप्शन दिया गया है। आप चाहे तो डेबिट कार्ड यानी एटीएम कार्ड के थ्रू कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है तो आई पिन के थ्रू कर सकते हैं। आई पिन के लिए बैंक से कांटेक्ट करेंगे, बैंक दे देगा। चलिए मेरे पास डेबिट कार्ड है तो हम डेबिट कार्ड से करेंगे। उसके लिए registration थ्रू डेबिट कार्ड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद बैंक से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करना होगा। यहाँ डेबिट कार्ड नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ डेबिट कार्ड पिन यानी एटीएम पिन डालना होगा। उसके लिए यहाँ कीबोर्ड आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ एटीएम पिन डालेंगे। यहाँ debit card expiry date, month और ईयर डालेंगे। यहाँ अकाउंट नंबर डालेंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। उसके लिए कैलेंडर आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ईयर चूज़ करेंगे, यहाँ से मंथ चूज़ करेंगे। यहाँ पैन नंबर आप चाहे तो डाल सकते हैं या ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। यहाँ रजिस्टर मोबाइल नंबर डालेंगे। यहाँ बोला जा रहा है लास्ट फाइव ट्रांजैक्शन में से किसी भी एक अमाउंट को इंटर कीजिए। मेरा लास्ट ट्रांजैक्शन तीस हज़ार है, चलिए हम उसको इंटर कर देते हैं। कैप्चा फिल करेंगे। ऊपर जो लिखा हुआ है सेम वैसा ही लिखेंगे।
और सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद साइनिंग पासवर्ड सेट करेंगे। साइनिंग पासवर्ड का ज़रूरत उस वक्त होता है जब इंटरनेट बैंकिंग लॉगिन करना होता है। पासवर्ड स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, कम से कम एट करेक्टर होना चाहिए। इसमें upper case, lower case, digits, special character सब होने चाहिए। एग्जाम्पल के लिए आप पासवर्ड ऐसे रख सकते हैं, Mohan at the rate one two three. इस तरह से आपका जो नाम है उसमें स्पेशल करेक्टर और कुछ नंबर ऐड करेंगे और यहाँ पासवर्ड को दोबारा डालेंगे ताकि कंफर्म हो जाए। और यहाँ से ट्रांजैक्शन पासवर्ड सेट करेंगे। ट्रांजैक्शन पासवर्ड और साइनिंग पासवर्ड अलग अलग होना चाहिए। ट्रांजैक्शन पासवर्ड का ज़रूरत तब होता है जब किसी को फंड ट्रांसफ़र करना होता है। और ट्रांजैक्शन पासवर्ड को दोबारा डालेंगे। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया गया है, उसको यहाँ डालेंगे और ओके पर क्लिक करेंगे। फाइनली आपका registration कंप्लीट हो चुका है और लिखा हुआ है congratulation your registration has been successful, now you can log in after two working days. यानी दो दिन के बाद आप इंटरनेट बैंकिंग लॉगिन कर सकते हैं और आपका यूज़र आईडी मेंशन किया गया है। यूज़र आईडी नोट करके रख लीजिए। यूज़र आईडी और साइनिंग पासवर्ड से ही इंटरनेट बैंकिंग लॉगिन होगा। अब नेक्स्ट video में दिखाएंगे यूनाइटेड बैंक से फंड ट्रांसफ़र कैसे किया जाता है। I hope कि आप समझ गए होंगे इंटरनेट बैंकिंग Active कैसे किया जाता है। video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर अब भी कोई डाउट है नेट बैंकिंग Active करने से रिलेटेड तो comment कीजिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। I hope this like video. Thanks.